इस बार वैसे भी गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है। जी हाँ दोस्तों, और गर्मी आगे आने वाले समय में और तेज़ होने वाली है। नींबू जो गर्मियों में काफ़ी मददगार साबित होता है, वो इस बार आसमान छू रहा है। जी हाँ दोस्तों, तीन सौ रुपये प्रति किलो पार हो गया है नींबू। हालांकि कई बड़ी सिटियों में ये साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा बिक रहा है। आपको बता दें कि दस रुपये के आर बार सिर्फ एक नींबू मिल रहा है। दिल्ली के मार्केट में सब्जी विक्रेताओं की माने तो बीते कुछ दिनों में नींबू के दामों में काफ़ी इजाफा हुआ है। नोएडा में नींबू अलग अलग दामों में बिक रहा है, कहीं पे दो सौ चालीस रुपये तो कहीं पर दो सौ अस्सी रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। कुछ दुकानदारों का कहना है कि मंडियों में नींबू के दामों में काफ़ी इजाफा हुआ है। बीते हफ्ते जो नींबू दो सौ रुपये प्रति किलो था, इस बार वो तीन सौ रुपये प्रति किलो चला जा चुका है। किसान भाइयों, आपको बता दें कि ऐसा होने का मुख्य कारण है कि नींबू की फसल इस बार बहुत कम हुई है और वो भी काफ़ी फसलें ख़राब भी हुई है। इस वजह से नींबू के भाव बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं। दूसरा, हर जगह मांग है। इस बार विदेशों में भी नींबू की काफ़ी ज़्यादा मांग है और इंडिया निर्यात करने की भी सोच रही है, तो उस वजह से भी नींबू के भाव में तेज़ी देखने को मिली है। आपको बता दें कि आज ही बारह सौ पचास रुपये के पाँच किलो नींबू खरीद कर लाया था मैं। इसके बाद अब यही नींबू बाज़ार में महंगा बिकेगा, क्योंकि हमें भी अपनी गाड़ी पेट्रोल का खर्चा निकालना होता है। बीते एक हफ्ते में इन दामों में भारी इजाफा हुआ है। सभी पेट्रोल गाड़ी सबका इजाफा हुआ है। दोस्तों, आपको बता दें कि नींबू आने वाले समय में हो सकता है कि अप्रैल के ख़त्म होते ही नींबू आपको पाँच सौ रुपये किलो देखने को मिले और ये भी हो सकता है कि मई आते आते आपको नींबू देखने को ही नहीं मिले मार्केट में। जी हाँ दोस्तों, नींबू का स्टॉक आप कर सकते हैं, अभी कम दाम है, लेकिन आगे जाकर आपको इसके काफ़ी ज़्यादा दाम देने पड़ सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप नींबू किसान हैं तो अपनी फसल को बचा के रखें और आने वाले समय के लिए बचाएं ताकि आपको अच्छा दाम मिल सके। मई के अंदर आपको पाँच सौ रुपये किलो तक के दाम देखने को मिल सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों, अगर आपको सूचना अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।